हेलो एन वेलेकम दोस्तों मैं उन जिनियर राजा और मैं आपसे सजेस्ट करता हूँ कि अभी तक आपने मेरे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और इस तरीका का नया नया वीडियो पाईए आप रोजाना जब ही आप पासपोर्ट बनवाते हैं तो पासपोर्ट की भिलेड़ी दस साल की होती है दस साल के बाद पासपोर्ट एकस्पार हो जाती है और आपको रिनुवल कराने की जुरुवत पर जाती है रिनुवल कराने टाम में आप उसमें नेम, सरनेम, एड्रेस, डेटा अब पिक्चर से लिए अप उसमें करवा सकते हैं पासपोर्ट डिएफ़ अप्लिकेशन में जो भी आप डिटेल करेंके वही आपके नए पासपोर्ट में आएंगे तो जहार एक प्राइब किस तरीका से हम पासपोर्ट डिलिए ओनलाइन अपलाइब करेंगे कि इसका मैं आपको complete process दिखाने वाला हूं तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं मेरे तो खूंद में कैटेनियम है आप ऐसा करने की कोशिस कीजिएगा और आप चाहरे को कर भी सकते हैं आप रेनुर करने के लिए आपको इस पेच पर आना होगा इसका लिंक मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं वहां से जाने के जाके आप इस पेच पर आ सकते हो या पने ब्राजर में टाइपिंग कीजिएगा passport india.gov.it तो भी इस पर आ सकते हो यहां पर धियान द कि जो अबस एह याँ नहीं श्यरींग ए संपरेद कर लेंगे कि आप्डॉट करना चाहते हैं यहां चाहते, और फीस करना कि यहां किसमे कर दो करेंड समयन के wrist trip पर यहां से बशानिकिया, आपके सामने आ जागा कि इस पासपोर्ट ओपिस में अप्वाइमेंट एवलेबल है या नहीं जो आप देख रहे हैं कि यहां पर लोकेशन भी आ चुगा है या एड्रेस यहां है और यहां परव्लेबल के लिए लिए लिएगा। यहां पर दो अप्सिन दिए गए हैं, यहां डिप्लमेटिक के लिए है चलिए हम आम नागरिक है तो simply हम यहां पर पासपर्ट ओपिस पे ही क्लिक रहने देंगे, इसके बाद यहां पर आप चूच कर लेंगे लोकेशन की कौन से पासपर्ट ओपिस में आप जाना चाहते हैं तो आपको क्लेंडर में से चूच कर लेना है इसके बाद यहां पे आपको डालनी होगी एक इमेल अगर अपने अपने कि लाइड को लोगिं आडवाते हैं तो यस करेंगे नहीं तो हम यहांपे लोगिक कर देड़े सिख लिख अगर आपको नहीं होगा तो यहांप लगक्त यहां रहती पर जा चलिएन यहां आपको एक पासवर्ट चूच कर लेना है पासवर्ट को दुबारा से यहां कर देना है इसके बाद यहां पर आपको नएक हिंट क्वेस्टिन चूच कर लेना है कि जब भी आपको अपना पासवर्ट भूल जाते हो तो इस हिंट क्वेस्टिन के वज़र से आप अपने पासव पुलिड हो चुका है जब तो आपकी एमेल आड़ी पर एक लिंक दिया गया हुआ जहां से जाके आपने जो यह जो रिष्टेशन किया है इसको आपको कॉंफर्म करना होगा आप देख रहे हैं कि मेरे पास एमेल आ चुका है तो सिंपल यहां जगे लिंक दिया हुआ है लिं यहां पर लोगिन आड़ी है यहां पर आपको जो पासवर्ट चूच किये थे वह पासवर्ट आपको यहां पर डालना है यहां पर डालके यहां पर लोगिन कर लेना है तो आपको समने कुछ इस तरीका से यह ओपन होके आजागो आप जो आपके सामने में इस दिख रहे है है तो इस तरी के से लेफ इफ साहिएंगी यहां पर स्थिए कुछ आपको ऑप्चिन में यहां यहां पर आपको documenting करेंगे इसके बाद आपको यहां से अपने स्टेट्स कर लेना है जहां से जो से स्टेट्स है तो आपको यहां से स्टेट्स कर लेना है इसके बाद डिस्टिक आपको इसमें से आपको चूच करेंगे डिस्टिक आपको कहां से को यहां से चूच कर लेना है कि आपका डिस्ट तो जोबी हो ईपांडियर चूछ कर ले ना है इसके बाद यहांने सब्सकर लें कि 70 पेज और 36 पेज आप छोगी लेना है तो इसमें से चूछ कर लिए चलिए यहां मेंगी फ्रेश पास्पोर्ट और यह पास्पोर्ट तो हम यहां पर यह पास्पोर्ट पर क्लिक कर लेंगे यहां पर आप देख रहे हैं कि यहां पर सारा ओप्शन ओपन होके आ चुका है अब यहां पहले कि आपका पासपोर्ट एक्सपायर हो गया है तीन साल पहले तो आप यह वाला उप्शन चूच करेंगे लेकिन अगर आपका पासपोर्ट एक्सपायर हो गया है तीन साल के अंदर अंदर तब आप सिंपली यह वाला फाइल को चूच करेंगे जैसे से अभी 2020 चल रहा है तो आपका पासपोर्ट 2017 से लेकर 2020 में अगर आपका पासपोर्ट एक्सपायर हो चुका है तो लिए आपको यह वह आप्सपायर होने वाला है तो फिया ही चूज करेंगे इसके यहां से चूज कर लेंगे आपको किस त्रीकेशा अप्लीकेशन अपलाई करनी यह नुर्मल ततकाल चलिए नुर्मल चूज कर लेते पासपोर्ट के बुकलेट जो ही लेना है यह प्रतिक प्रिमाइज कर देना यहां पर यहां। यहां पे अपना पूरी डिऊच्टेल फिर्व करने होगे यहां पर डाल जा अपना फस्त नेम और मिडिल यहां पर अपना लास्ट नेम डाल देजिए जैनर आप इसमर में से चूश कर सकते हैं जो भी कि यहां से चूज कर लिजिए यहां पुछा जा रहा है कि आपको किसी और नाम से जाना जाता है अगर जाना जाता है तो यह करेंगे नहीं तो OFF पहिर रेंगे आप यहां पुछा जा रहा है कि क्या आपने कभी अपना नेम चेंज किया अगर किया है तो यस नहीं हो simply हम not ही रहने तो आपको यहां यहां डेटब बार्थ इस क्रेंडर में से छोच कर लेनी है जुए आपका डेट अब यहां आपके लेंगे अगर अपना इंडिया से बाहर करेंगे नहीं तो हम यहां पर यहां थे जिफ्तु amendments कने इसकी कि वार्य法 सिंगल में जो भी शूद करले आपको यहां पुछा जा रहा कि आप का इंडियें चैने कैसे है तो यहां आप चूँज कर लेंगे बडंगे अगर आपके पास पन कार्ड है तो इसका नमबर है अध्यार कार्ड है तुछ इसको आप वह सही छोड़ देंगे अब को फिलप नहीं करना है आपको यहां पर की इंप्राइमेंट टाप चूज कर लेना है कि आप काम क्या करते हैं यहां सेल्फ इंप्राइट पर ठीक है नहीं देंगे अब यहां पुछा जा रहा कि आपके प्रेंट में कोई कर लेना चाहिए हम यहां पर गुरूर्ट कर लेते हैं यहां पुछा जा रहा है कि क्या आप नोन इस यार्ड लेकर करेंट करके इसमें डेक सकते हैं कि कौन सा डोकूमेंट आपको नहीं इस यार में आपको लगएगा अगर आप 10 पास किये हुए तो सिंप्ली यहां पर ठ यहां पुछा जा रहा है आपका देना जो लगशिंगे रह.» यहां लास्ट यहां मादर का फर्स्ट निम डालना है यहां लास्ट अगर आपकोई गार्जियन है तो इस इंपिल इस गार्जियन के यहां फर्स्ट निम डालेंगे मिडिल निम डालेंगे और यहां पर इसको लास्ट निम यहां पर डाल देंगे नाम डालने के बाद सिंपल आपको नेक्स्ट कर देना है अब यहाँ पूछा जा रहा है किया आपका पर जेंट ओफ एडरेस ओट आफ एंडिया की अगर हां तो यहाँ यह पूरा डिटेल डान डालेंगे कि आप कहां से अगर आप इंडिया में तो तो simply आप No करेंगे और यहाँ पर पूरा एड्रेस यहाँ पर डाल देना है जैसे ही अपना पूरा एड्रेस डाल दियेगा तो यहाँ भी और धैस्ट आधर वैज्ट ना से सलक्ट कर लेना रहा है क्या और पर पूलिस एस्टेशन पर देना है इसको यहाँ पिंखो डाल देन और करेंगे, अगर आपका, पर्वानियट यह से नेहीं केबाइन कर देना में अब यहांपि यहां पूछा रहा है क्या आपका से, संपर्क नहीं हो पाहरा है तो रखाय स्था पाइड, ग़ूएं सम Carl देंगे तो उससे संपर्क हम इस पर नाम डाल देंगी है अब आपने पुराने पासपोर्ट के पुरा दिटेल आमकी यहां यहां पर आपको पासपोर्ट मि-मिल जाएगा फरस ऋसेकेंड पेות यहां पर यहां पर नापैकर दाल दो liberus a रहाँ डिटेल से नोट एवलेबल आपको यहां पर यहां पर यह बाले को सलेक्ट कर लेना है यहां पूसर जा रहा है क्या आपने पासपोर्ट के लिए का भी अपला किया था और वह इस्यू नहीं हुआ रहाय है आपको आपको क्या रहाय हैं है क्या आपको नैने तो इसियो डिया थे क्या किए है किसी कोट को बाहत आने के लिए रोक लगाई किया को आप कोप सब्सक्राइब कि इसते निचे का है किया कभी आपके पासपोर्ट को भी रिजाग सबंगा आप वचिव kommt कर नाइट और सुर्ड़ को सब्सक्राइब यह बाता हूं सिंग नेचर का अप्शन है इसके बाद आपने जो पास्पोर्ट इसके तरीका से क्वाच चेक कर लिए आपका नेव डेट और और सारा प्रोसेस यहां पर आ चुका है और यहां पर आपका पूरा एड्रेस आ जाएगा इसके बाद सिंपल यहां पर नेक्स्ट कर देना है भी वह आपको यहां सा चुच कर लेना है चाल इस में भी हम अदहार काड़ी सुच कर लेते हैं तो सब्सक्राइब चूच कर लीजे मतलब कि आपने अधहार कार्ड के बेशस पर अपने पास्पोर्ट को करा सकते हैं निचे दे गए पास्पोर्ट से भाईया से में सब्यब आपको यह पता चलेगा कि आपके passport का क्या status है अगर आप ले रहे हैं तो लेकिन अगर आपको यह passport सेवा SMS नहीं चाहिए इसको नो करेंगे इस वादे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे यहाँ से भी आप इसके वाद सिंपली आपको यहाँ डेट आ जाएगी यहाँ पर का अचुका तो आपका जो है नमगर यहाँ नमबर भी आपका जेनरेट हो गया है जो कि आपका नमबर यहाँ anytime पे fluश करना है इसको यहाँ पर आपको यहाँ ले 성 न이에utenum बढ़ेगी इसके बताब अगर चाहा है तो यहां पनी सप्रिक डॉक्मिंट को अप लॉड भी कर सकते हैं तो चलिए पहले हम पेसपे करेंगे जिसके लिए हम यहां पर सिंपरी पीश यह पेंडर सेडूल करेंगे यहां पर देखे हैं कि करेंगे तो यहां पर देख रहे हैं कि कुछी इस तरीका से ओपन होके आ चुका है तो इस तरीका से आपको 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 जिस डेट को आपको अपाइमेंट मिल रही है वो डेट आपको यहां पर सो कर देगा जो आपको यहां पर देख रहे हैं अगले मत में जा सकते हैं इस इस मंत में भी आप आजाईगा तो आप देख रहे हैं कि यहां पर आप कर सकते हैं इसके यहां पर यहां पर आचुका है यहां पर यहां पेइमेंट कर सकते हैं इसको पर यहां पर क्रेडिट कार्ट से पेइमेंट करने के लिए आप देख रहेंगे 26 रुपिया 555 पैसे मतलब आपको यहां पर अकाउंट में से कट हो जाएंगे तो आप जिस भी से अधर जिसे यहां पर आपको यहां से भी पेइमेंट कर सकते हैं चलिए हम अधर वाले के चूच कर लेते हैं तो सिंपल क्लिक करेंगे इसे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीका से औप्सन ओपन होका जागे चलिए हम यहां पर क्लिक करेंगे तो आप देख रहें कि कुछ इस तरीका से आपक तो कुछ इस तरिका से एक प 1996 आघा जाएगा तो आप देख रहें कि आपके सामने ईयः पर क्रहा है उप यहां पर पूरे डिटेल हैं तो यहां पर आपकर नमर डालिए यहahan पर मन्थ यहां पर यह डाल दीजी यहां पर फोल्टर का नेम यहां सी सी भी डाल देना है जो आप देख रहे हैं एक ho đám होता है तो वो आपको यहां प्लीक नहीं आती है तो 20 क्लेक्स लेक्श के जाङव miten पेडिक करूंपा कटरेंगे और यहां से पर देख रेएं कि इसको ठोumbleежд कर देना है यहां से अप ब्रिंट भी कर सकते हैं इसको आप अपने डॉकमेंट को यहां से डोकमेंट भी कर सकते हैं पहले आप यहां से चूज कर लेटें करेंगे यहां पर आप जाके जो भी है अधार पूरुप में क्या देना चाहते हैं वाटर विल एलेक्टिसी टेलीफोन बिली वोटर आड़ी तो इसम धेड़ सारा ओप्सन है जो भी आपको देना है सिंपली इसमें से चूज कर लेंगे यहां से अधार कार्ट को चूज कर ल यहां पर है बर्थ साथिफिकेट पेन कार्ट ट्रांस्पर स्कूल लिविंग साथिफिकेट है इसमें धेर सारा ओप्सन है जो भी आपको देना है सिंपर इसमें से चूज कर दिए चलिए इस बार हम यहां पर चूज कर लेते हैं बोतर आईडी और बोतर आड़ी को यहां आपर जुन दया कि यहां परieltऊ कर देना है ऐसको बाद दूसरा ना पर देके हैं कि नगर्जिय के बाद अधर है अरह डो में अब दक्राटर है और हो छुरे हैं अपर सारी यहां पर आपको लोट्ट कर देना इसे बाद यहां पको डेखे है को जो भी है यहां पर प्रिस्ट करेंगे जहां फी रखरेंगे वहां आप पुरु में दोधा तो आपको पासपोर्ट ओफूस में इंट्री करने दिया जाएगा तो इस में से तो टाइम और डेट दोनों दिखाया होता है आपको टाइम से 15 मिनट पहले आपको पास्पोर्ट आपस्पोर्ट में पहुंच जानी है तो आपको वहाँ पी जब भी एंट्री के पर सिलिप दिखाने के लिए बोलेंगे तो आपको यही सिलिप आपको आपको देखानी आएगा इसके बाद आपका फोटो वहाँ पर क्लिक किया जाएगा जो भी वहाँ पर फोटो क्लिक किया जाएगा वही जो आपका पास्पोर्ट में वही पास्पोर्ट में फोटो आपका आएगा और साथ ही आपको एक सिनिचर ले जाएगा वही सिनिचर आपको पास्पोर आपके जितनी डोकिमेंट आपके अभी है धारकाट है इसके बाद फोटो है इसके फोर्म है सब को लिया कि वहाँ पर आपको सम्मित करना पड़ेगा तो जैसे ही कहो आपके पुलिस सारी डोकिमेंट जो में बोला हूँ ले जाकर जमाद की जगा तो आपको जो आपको प्लीकेशन लिखानी होगी और जो ही पूरा प्रोसे से आपका जो प्रोटेस्थ है उसको रीजिव कराने का तो आपने जाना आ किस तरीके से पासपोर्ट रीवल के लिए जो में एपलाइक करेंगे तो आई होपको इस अपको काफी पसंदाए होगा, अगर वीडि को लाइक कर दीजिए अपने फ्रेंज के साथ सेर कर दीजिए और आपके दिल में कोई क्वेस्चन हो तो कॉमेंट बॉक्स में जाके नीचे कॉमेंट कर दीजिए